हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पे स्वागत है। आज हम बहुत ही अच्छी स्टोरी लेके आए हैं, मीन्स एक मॉरल स्टोरी लेके आए हैं और मॉरल स्टोरी का नाम है Helping Others. हेल्पिंग मतलब सहायता करना, मदद करना, अदर्स मतलब दूसरों की, मीन्स दूसरों की सहायता करना। तो चलिए स्टोरी को हम पढ़ना शुरू करते हैं। Peter was a ten years old boy. Peter एक लड़के का नाम है, वॉज था, अ टेन इयर्स, टेन ईयर्स में दस साल, ओल्ड पुराना, बॉय मतलब पीट जो एक पीटर है उसको कितना साल का है, दस साल, दस साल का है, मतलब टेन इयर्स ओल्ड है। He neither listen to his mother nor helped her in any household chores. He वह, नेदर मतलब कोई भी नहीं, मतलब किसी का भी नहीं, लिसन, लिसन मतलब सुनना, टू हिज मदर वो अपनी माँ की भी बात नहीं सुनता था, नॉर और न तो, हेल्प्ड न और न ही हेल्प सहायता करता था, हर उनकी अपनी माँ का, इन में, एनी मतलब किसी, किसी भी, हाउस होल्ड, हाउस होल्ड मतलब घरेलू, चोर, चोर्स मतलब काम, किसी भी घरेलू काम में, कोई घर बार के काम में वो अपनी माँ का हेल्प नहीं करता था। पीटर वन डे एक दिन, Peter woke up wondering why his mother had not called him to go to school. One day एक दिन, पीटर जगा, पीटर मी पीटर वोकअप जगा, एक दिन पीटर जगा, वंडरिंग सोचा, वंडरिंग मतलब सोचना, आश्चर्यचकित होना, सोच सोचना। उस दिन एक दिन वो अपने आप जगा और सोचा, वाई क्यों, हिज मदर उसकी माँ ने, हैड नॉट कॉल्ड हिम क्यों नहीं उसकी माँ ने, कॉल्ड मतलब बुलाया, हिम मतलब आज उसकी माँ ने उसे क्यों नहीं बुलाया, to go to school, to go to school मतलब स्कूल जाने के लिए आज उसकी माँ ने क्यों नहीं बुलाया, क्यों नहीं जगाया। मतलब ये सोच रोज उसकी माँ उसके उसके पीछे पड़ती थी, पर एक दिन उसकी माँ क्या उस उसको पीछे पड़ना छोड़ दी, मतलब एक दिन उसे नहीं जगाया और उसे नहीं बुलाया स्कूल जाने के लिए। When he went downstairs to the kitchen, when जब, ही वह, वेंट गया, डाउन स्टेयर मतलब सीढ़ियों से नीचे, टू द किचन किचन में, सीढ़ी से उतर कर वो क्या किचन में गया। ही वाज शॉक्ड, वो क्या शॉक्ड हो गया, आश्चर्यचकित हो गया, अचंभित हो गया, शॉक्ड मतलब आश्चर्यचकित हो गया, अचंभित हो गया, चुप हो गया, मतलब कुछ तो देखा होगा तभी तो चकित हो गया, शॉक्ड रह गया। He saw a pirates from his video game. Means Peter क्या, पीटर एक दस साल का बच्चा था और वो क्या किसी की भी नहीं सुनता था, यहाँ तक कि वो अपनी माँ की भी नहीं सुनता था, नहीं अपने, अपनी माँ का घरेलू काम में कोई भी हेल्प करता था। उसकी माँ उसे रोज़ मतलब उसे रोज़ ही काम कहने के लिए कहती थी, पर क्या वो उसकी बात नहीं सुनता था। तो एक दिन उसकी माँ ने क्या किया, एक दिन उसे बुलाया ही नहीं, उसे जगाया ही नहीं स्कूल जाने के लिए। और तब पीटर को क्या बहुत ही आश्चर्यचकित हुआ कि रोज़ रोज़ तो मेरी माँ बुलाती है, पर आज इसने ऐसा क्यों नहीं, ऐसा क्यों किया कि मुझे जगाया नहीं, मुझे बुलाया नहीं। तो क्या यही सब सोचते सोचते सीढ़ियों से नीचे उतरा और ही वाज शॉक्ड, और वो क्या किचन में देखा तो क्या शॉक्ड रह गया, मतलब अचंभित रह गया। He saw a pirate from his video game. He वह सॉ देखा, a pirate, pirate means pirate means होता है समुद्री डाकू, जो सम, समुद्र में रहते हैं जो डाकू, उन्हें पायरेट कहा जाता है। एक समुद्री डाकू ही, उसने एक, एक समुद्री डाकू को देखा। From his video game, from, from मतलब से, हिज मतलब उसके, वीडियो गेम मतलब वीडियो गेम से क्या एक समुद्री डा, डाकू आया मतलब घर में, जो पीटर ने देखा। Where is my mom, where means कहाँ, इज़ है, माय मॉम मेरी माँ कहाँ है। उस डाकू से क्या पीटर ने क्वेश्चन किया, जवाब मांगा कि मेरी माँ कहाँ है। And what are you doing here, and और व्हाट क्या, आर यू डूइंग here, you मतलब तुम, डूइंग मतलब करना, हेयर यहाँ पे, तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। And what are you doing here, तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। उसने अपनी माँ के बारे में पूछा और पूछा कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। उस, उस चोर से, उस डाकू से उस पीटर ने पूछा। द, द पायरेट सेड, उस समुद्री डाकू ने कहा, your mom has left, your तुम्हारी माँ, हैज़ लेफ्ट, लेफ्ट मतलब छोड़ जाना, वो छोड़ के चली गई। Now I will live in your house, अब, नाउ मीन्स अब, आई विल लीव, मैं, लीव मतलब रहना, मैं रहूँगा, इन योर हाउस तुम्हारे घर में, अब मैं, मैं तुम्हारे घर में रहूँगा। You will have to work for me, you will have तुम्हें करना होगा, तुम्हें करना होगा, वर्क काम, फॉर मी तुम्हें अब मेरे लिए, फॉर मी मतलब मेरे लिए, तुम्हें मेरे लिए क्या काम करना होगा। प्रिपेयर माई ब्रेकफास्ट, प्रिपेयर मतलब बनाना, तैयार करना, माई ब्रेकफास्ट मेरे ब्रेकफास्ट को, सुबह के नाश्ते को प्रिपेयर करो। हरी अप जल्दी, हरी अप मतलब जल्दी, मेरे ब्रेकफास्ट को तैयार करो।
Peter spent the whole day working for the pirate. Peter, जो पीटर था, स्पेंड, स्पेंड मतलब व्यतीत करना, बिताना, द होल डे पूरा दिन, संपूर्ण दिन, वर्किंग काम करके, फॉर द पायरेट उस, उस डाकू के लिए काम करते करते उसका पूरा दिन क्या बीत गया। When night arrived, when जब रात आई, नाइट मतलब रात, अराइव्ड मतलब आना, मतलब पीटर का क्या काम करते करते पूरा दिन निकल गया और रात हो गई। जब रात आई, पीटर वाज वेरी टायर्ड, रात होते होते क्या पीटर जो लड़, जो लड़का था, वो जो पीटर लड़का था वो क्या was very tired, very tired मतलब बहुत, टायर्ड मतलब थक गया, काम करते करते पीटर क्या बहुत थक गया। And asked the pirate to help him clean, and और आस्क्ड पूछा, कहा, द पायरेट उस डाकू को कहा, टू हेल्प सहायता करने के लिए, हिम मीन्स पीटर की सहायता करने के लिए, हेल्प हिम क्लीन मतलब साफ सफाई करने के लिए पायरेट से कहा कि तुम भी मेरी क्या सहायता करो। मीन्स पीटर काम करते करते बहुत थक गया था और काम करते करते क्या दिन पूरा निकल गया और रात हो गई और पीटर क्या बहुत ज़्यादा थक गया। तो उसने क्या पायरेट जो था, उस समुद्री डाकू था, उससे क्या हेल्प मांगा, मदद मांगा कि तुम भी मेरे साथ क्या सफाई करो, क्लीनिंग करो। तो उस डाकू ने क्या कहा, the pirate looked at him, जो समुद्री डाकू था, लुक्ड मतलब देखा, एट हिम उसकी तरफ, मीन्स पीटर के तरफ क्या देखा, एंड स्टार्टेड लाफिंग और शुरू कर दिया, स्टार्टेड मतलब शुरू कर दिया, लाफिंग, लाफिंग मीन्स हंसना शुरू कर दिया। Suddenly Peter woke up, suddenly अचानक, पीटर क्या वोकअप जग गया। थैंक गॉड धन्यवाद भगवान, मन थैंक मतलब धन्यवाद, गॉड मन भगवान को कह रहा है आपका धन्यवाद। It was just a dream, it मतलब यह था, जस्ट सिर्फ, अ ड्रीम एक सपना था, ड्रीम मीन्स एक सपना था। मीन्स जो भी चीज़ ये हो रही थी, जो डाकू आया, जो पीटर से काम करवा रहा था, ये सब क्या पीटर के सपने में चल रहा था। तो वही कह रहा है थैंक यू गॉड मीन्स धन्यवाद आपका भगवान कि आपने क्या ये सब क्या एक ड्रीम था, एक सपना था। माई मॉम मीन्स मेरी माँ, मस्ट अवश्य, बी मतलब होना, एज, एज मतलब जैसे, टायर्ड, टायर्ड मतलब थक, थक जाना, एवरी नाइट मेरी माँ भी अवश्य ऐसे ही थक जाती होगी, एज टायर्ड ऐसे ही थक जाती होगी, एवरी नाइट हर रात को, एज जैसा, I was in my dream जैसा आई मतलब मैं, वॉज था, इन माई ड्रीम जैसा कि मैं अपने सपने में था, इन मतलब में, माई ड्रीम्स जैसे कि मैं अपने सपने में थक गया था, उसी तरह रोज़ मेरी माँ क्या काम करते करते रात में ऐसे ही थक जाती होगी।
From now on I am going to help her. From now अब क्या, अब से मतलब अब से, ऑन I am मतलब अब से, ऑन मतलब पर, I am going अब मैं क्या करूँगा, मैं जाऊँगा, टू हेल्प उस help her, to help her मतलब उसकी सहायता के लिए क्या, अब से मैं क्या उसकी हमेशा सहायता करूँगा। ही प्रॉमिस्ड हिमसेल्फ, ही वह प्रॉमिस्ड वादा किया, कसम खाई, हिमसेल्फ अपने आप से उसने प्रॉमिस किया कि अब से क्या मैं अपनी माँ की सहायता करूँगा। मीन्स पीटर ने अपने सपने से सीख लिया कि वह अपनी माँ की सहायता क्या हमेशा ही करेगा, कभी नहीं अपनी माँ को अकेला छोड़ेगा। ये जो स्टोरी है ये तो सभी के साथ घटित होगी, क्योंकि अक्सर ही देखा जाता है कि माँ माँ क्या हमेशा ही कहती रहती है कि ये कर दो वो कर दो, पर हम क्या खेलने के चक्कर में अपनी माँ का हेल्प करते ही नहीं है। पर ऐसा नहीं करना चाहिए, हमें अपनी माँ की सहायता करनी चाहिए, क्योंकि माँ अकेले ही पूरे घर का काम करती है, तो हमें भी, हमारी भी जिम्मेदारी, हमारी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बनती है कि हमें हमें भी अपनी माँ की हेल्प करनी चाहिए, उसे सहायता करनी चाहिए। तो आई होप आपको ये स्टोरी अच्छी लगी हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.